असलाम अलेकुम आवरवन तो आज की इस वीडियो में बड़ से आदर हूँ एक और नई किलास किसा तो काफी सारे कोर्सें हम कवर करते हुए जा रहे हैं तो मैंने सुचा कि क्यों ने एक कोर्स का और इजाफा कर दिया जाए मैंने सूचा के एकनॉमिक्स क्यों ना बात की जाएм जड़िये शुरू करण एकनॉमिक्स अगर से एक केतबी डेफिनेशन देखी जाएं तो हमारा पास क्यी तारी डेफिनेशन धा जाती है इनको अगर पढ़ने के जाहने दो पढ़ने के ठेके , तो उनक्षोस लोग देशिति जारी.. अबाले समझने के लिए ठ्छोसचीत यह भी एक बाद होगे, अभी आपके उड़ते उड़ते जा रही है, मगर जब मैं आपका सम्झाओंगा, तो आपके अराम रापस सबजब आना शुरू होगी, उसके बाद तीसरी देफिनेशन जो है, मेरे पास वो है, So far the number of definitions have given by the various economists, these definitions however can be grouped together under the following three heads, अब हमार पास three heads का है, बोत हमना पढ़ेगा, अब यह जो लास वाली definition पढ़ी है, यह थोड़ी से अलक्सी है, यह जो मेरी वर्टिंग में थोड़ी से आपको याद करने में सारी होगी, अगर आप यह भी लिख देंगे तो कोई इतनी बड़ी प्रॉट्म नहीं है, मगर यह जो लास वाली है, नमबर त्री वाली, इसके अंदर three heads है, यह हमारी book से है, जो हमारा निसाब है, इसमें से, तो जो three head है economics के, जो main है, उनको अदर discuss करने है, हमारे पास है number one, wealth, number two, हमारे पास material welfare, number three, हमारे पास है, scarcity and choice, तो यह हमारे पास three main head है, economics है, अभी तक हमने काफी तो अब हमें इस चीज़ को समझना पड़ेगी है, हम आम अपनी जिंदगी में, हम काफी चीज़ों में, economics के इसमाल कर रहे होते हैं, जो कि हमें पता भी नहीं होता, क्योंकि हमने आज तक कभी पढ़ाय नहीं होता है, तो first year में हमें पहली बार economics के बारे पढ़ा जाता है, तो अब economics से होती है, अब हमें यह चीज़ समझने रहे हो रहे है, अगर बात की जाए है, रोज मरा के जिंदगी की, तो आपकी रोज मरा के जिंदगी की एक थोज मिथाल मेरे पास यह है, कि अगर हम number two की definition पे गौर करें, तो यहां पर लिखा हुआ है, कि the branch of science concerned with the production, conceptions and transfer of अब इसकी क्या मिसाल होगा है, यह हमरी जिंदगी में क्या interling कर रही है, तो अभी बताता हूँ, अब मानने के आपके घर में कोई बंदा कमाता भी होगा, यह मानने के आपके भाई हो सकते हैं, या फिर आपके फादर हो सकते हैं, और कमाने की दो वज़ुहात हो सकती है, या तो business, या फिर job, तो यहीना आपके घर में कोई बंदा घही ना कहीं काम जरूर करता होगा, अब काम की मिसाल कैसी है, काम की दो मिसाल हो सकती है, जैसे job भी हो सकती है, और business भी हो सकता है, तो business में आप कोई चीज अपनी बना के किसी को provide करेंगे, और job के अंदर आप आप सो हो जाती है, मतलब आप job कर रहे हैं, या फिर business कर रहे हैं, तो उनका आखर का nature जो बनके निकलता है, वो एक wealth की सुरत में निकलता है, एक पैसे की सुरत में मिलता है, मान ले कि आप को बिजिस कर रहे हैं, आप को चीज प्रोडियूस करके, आप किसी को sale करेंगे, त जहां पर job के बाद आती है, आप किसी को अपनी service प्रोडियूस करेंगे, वहाँ अपनी service प्रोडियूस करेंगे, तो आपको last में wealth मिलेगी, जो है money, तो यह हमारी आम जिन्दगी में एक मिलता जुता, एक मिसाल हो सकती है, और काफी इच्छी मिसाल हो सकती है, तो अब हमे इतनी सी बात देखने से तो economics फुरी फातर नहीं होजेगी ना, अब हमें तो चैप्टर पर भी गौर करना परेगा, अब चैप्टर की जहां तक बात की जाए, तो page number 18 पे हमारे पास लिखा हो आता है, हमारी book में, जो है, मुबारक अली की, तो मैं यही कहूँँगा कि आप इस book को purchase कर लें, ताकि हमारी coordination मन जाए, उसके बात जो है, हमारा page number 18 पे हमारे पास आता है, economics is a science of wealth by Adam Smith, यह हमारे Adam Smith भाई साब है, जो यह कह रहा है कि economics एक wealth है, चीक है, तो भाई, अब कैसे wealth है, अब हमें पता जाले कि जब हम इनकी definition पे गोर करेंगे, इनकी definition पे गोर करन काफी बड़ी इनकी, मतलब, definition given है यहाँ पर, अब इतनी जादा तो कोई नहीं समझ सकता, अब मैं आपको थोड़ी सी, इसको short करके सिखायता हूँ आपको, अब जिस तरह मैंने आपको एक मिसाल दी है, जो अभी मैंने आपको job वारी मिसाल दी है कि हमारी आम जिंदगी मे तो यह एक ही मिसाल नहीं है, एकनॉमिक्स की, इकनॉमिक्स कई तरीके की होती है, इसी वाई से इस बुक के अंदर काफी सारी लोगों ने अपनी अपनी consequences बता ही है, तो हर बंदा अपनी अपनी advice नहां पर show कर रहा है, अब जिससे Adam Smith की जहां तक बात की जाए, तो वो बोल तो वो उसकी मिसाल से बिलकुँ मैच हो रही है, तो आपको वो समझ आ जाएगी उससे, तो अब Adam Smith की definition में से हमें क्या क्या समझना है, मैं अभी आपको बताता हूँ, आप देखें मेरे साथ साथ, follow कीज़ेगा, सबसे पहले, आपने Adam Smith की definition में आपने लेना है, Adam Smith की date of birth, य हमारे पास दो डेट्स आ गई है, 1723 और 1790, तो यह दो डेट्स आपने याद रखनी है, कि यह Adam Smith की date of birth है, और date of death है, तो यह दो डेट हो गई हमारे पास, उसके बात दूसरी चीज हमें क्या याद रखनी है, हमें यह याद रखनी है, कि Adam Smith ने यह अपना जो article है जो इसमें पोस्ट होगा है, यह बुक कब रूट करी है, उन्होंने कब लिखी है, तो Adam Smith ने यह बुक लिखी है 1776 में, यह आपने याद रखना है, यह भी MCT ने पूछे जा सकता है, और इसका सवाल भी बन के आ सकता है, तो यह दो important चीज है, और तीसरी जो common sense वाली बात है, और आप आपने याद भी रखना है, कि Adam Smith ने कभी कबार ऐसा सवाल बन के आ जाता है, कि examiner आप से यह पूछ लिखा था है, कि Adam Smith ने क्या लिखा था, किस चीज की बुक लिखी है, तो यह आप याद रखिए कि उनकी जो economics में थी, वो थी wealth की, यह आपको याद रखना है, कि Adam Smith ने wealth क के बारे में discussion कीती है,